अपने घर में कचरा इकट्ठा करने के लिए आप कितने कचरों के डिब्बों का इस्तेमाल करते हैं? सूखे कचरे के लिए एक और गीले कचरे के लिए एक। इस प्रकार से हम दो कचरों के डिब्बों का इस्तेमाल करते हैं। चलिए अब हम आठ दिनों का सूखा कचरा इकट्ठा करेंगे। हमने जो भी इकट्ठा किया है, हम उसकी एक सूची बना लेंगे। हमारी सूची में लकड़ी, प्लास्टिक, धागा, बाल, थर्माकोल, कांच, धातु का कचरा इत्यादि सभी नाम मौजूद होंगे। क्या हम इन्हें प्रकृति निर्मित पदार्थ और मानव निर्मित पदार्थ इन गुटों में विभाजित कर सकते हैं? हमारे घरों में वे कौन सी वस्तुएँ होती हैं जो प्रकृति द्वारा निर्मित होती हैं और वे कौन सी वस्तुएँ होती हैं जो मानव निर्मित होती हैं? चलिए हम इन वस्तुओं की एक सूची बनाते हैं। वस्तुओं के नाम उनके उपयुक्त पदार्थ, मानव निर्मित, प्रकृति निर्मित, टेबल, अलमारी, बर्तन, कंघी, दांत साफ़ करने का ब्रश, पेन, चप्पल। आजकल सभी सामग्रियों को तैयार के लिए प्लास्टिक का उपयोग होता है। प्लास्टिक का निर्माण जैविक पॉलीमर द्वारा होता है। यह मानव द्वारा निर्माण किया हुआ पदार्थ है, जिसकी संरचना एक श्रृंखला के समान होती है। हम इसे खिलौने, कंघी, बर्तन जैसे मनचाहे आकार में ढाल सकते हैं। ये थर्मोप्लास्टिक है। जब हम प्लास्टिक को गर्म करते हैं, तब हम उसे मनचाहे आकार में ढाल सकते हैं। दूसरे प्रकार का प्लास्टिक वो होता है जिसे ढांचे में डालकर आकार दिया जाता है और उसके बाद इसका आकार बदल नहीं सकता है। इलेक्ट्रिकल स्विच अर्थात बटन, कुकर को पकड़ने के लिए बनाए गए हैंडल, ये सभी इसी प्रकार के प्लास्टिक से बनते हैं। प्लास्टिक के गुणधर्म। एक, प्लास्टिक में जंग नहीं लगती है। दो, प्लास्टिक का विघटन नहीं होता है। तीन, हवा, पानी, उष्णता, आर्द्रता और बारिश का कोई असर नहीं होता है। चार, हम प्लास्टिक में कोई भी रंग मिलाकर उसे अधिक आकर्षित कर सकते हैं। पांच, प्लास्टिक उष्णता और विद्युत का कुचालक होता है। छह, प्लास्टिक वजन में हल्का होता है। प्लास्टिक उसके प्रकार और उसके उपयोग। एक, बैकेलाइट, रेडियो, टीवी, टेलीफोन और उनके कैबिनेट, इलेक्ट्रिक स्विच, खिलौने, घर में काम आने वाली वस्तुएँ, कुकर के हैंडल का आवरण अर्थात कवर। दो, मेलेमाइन, कप और तश्तरी, प्लेटें, ट्रे जैसी गृहोपयोगी वस्तुएँ, हवाई जहाज़ के इंजन के कुछ भाग, ध्वनि से संबंधित उपकरण, विद्युत से संबंधित उपकरण। तीन, पॉलीयूरेथेन, सर्फबोर्ड, छोटी तश्तरियाँ, छोटी कश्तियाँ, फर्नीचर, गाड़ी के आसन अर्थात सीट्स इत्यादि। चार, पॉलिएस्टर, लेजर प्रिंटर का टोनर, कपड़ा उद्योग, फाइबर ग्लास अर्थात तंतु कांच बनाने के लिए उपयुक्त।
उपरोक्त बताए गए अपने गुणधर्मों के कारण प्लास्टिक का उपयोग रासायनिक पदार्थ और अन्य वस्तुओं को जमा कर रखने के लिए होता है। हमारे घरों में भी प्लास्टिक ने अनेक वस्तुओं की जगह ले ली है, परंतु प्लास्टिक का विघटन नहीं होता है और सालों तक वो उसी रूप में पड़ा रह सकता है। इसी कारण प्लास्टिक को पर्यावरण के लिए घातक और प्रदूषक माना जाता है। प्लास्टिक द्वारा होने वाले प्रदूषण को रोकने के लिए हम चार आर के सिद्धांतों को उपयोग में ला सकते हैं। रिड्यूस, कम करना, कम से कम उपयोग, रीयूज, पुनः उपयोग करना, रिसाइकल, पुनर्चक्रीकरण, रूप बदलकर उसका उपयोग करना, रिकवर, पुनः प्राप्त करना। इसी कारण सरकार ने प्लास्टिक पर रोक लगा दी है। बड़ी ही लापरवाही से प्लास्टिक की पतली थैलियों को खुले में फेंक दिया जाता है। गाय और अन्य पालतू जानवर चरते समय इन थैलियों को भी निगल जाते हैं और बहुत बड़े पैमाने पर इसके कारण इनकी मौत हो जाती है। इसी कारण हमें प्लास्टिक की थैलियों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। प्लास्टिक की थैलियों के स्थान पर हमें कपड़े या कागज़ से बनी थैलियों का उपयोग करना चाहिए। वस्तुओं के नाम विघटन के लिए लगने वाला समय। सब्जियां एक से दो सप्ताह विघटनशील। सूती कपड़ा एक साल विघटनशील। लकड़ी दस से पंद्रह साल विघटनशील। प्लास्टिक हजारों सालों से अधिक अविघटनशील। सारांश, प्लास्टिक के गुणधर्म। एक, प्लास्टिक में जंग नहीं लगती है। दो, प्लास्टिक का विघटन नहीं होता है। तीन, हवा, पानी, उष्णता, आर्द्रता और बारिश का कोई असर नहीं होता है। चार, हम प्लास्टिक में कोई भी रंग मिलाकर उसे अधिक आकर्षित कर सकते हैं। पाँच, प्लास्टिक उष्णता और विद्युत का कुचालक होता है। छः, प्लास्टिक वजन में हल्का होता है।